नमस्कार, आपका बर्थ डिटेल 9 अगस्त 1990, टाइम ऑफ बर्थ है शाम के साढ़े पाँच बजे। आपकी कुंडली जो है वो धनु लगन की कुंडली है और चंद्रमा कुंभ राशि के अंदर बैठे हुए हैं। राशि के स्वामी शनि है, लगन के स्वामी बृहस्पति हैं, राशि के स्वामी शनि हैं। लगन से शुरुआत करते हैं। लगन धनु लगन है। धनु लगन अग्नि तत्व राशि का लगन होता है और धर्म प्रधान राशि ये कहलाई जाती है, कोदंड राशि ये कहलाई जाती है और इसमें शनिदेव विराजमान है वक्री होके। ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में साम दाम दंड भेद सभी प्रकार की क्रियाओं को अपनाकर अपने जीवन का जीवन यापन करने में सक्षम होता है, यानी सभी प्रकार की परिस्थितियों से जूझने की क्षमता रखता है ऐसा व्यक्ति। वो सही समय आने पर किसी भी प्रकार की परिस्थिति हो उसमें अपने आप को ढालने में सक्षम होता है। अगर कोई उसके साथ बुरा कर रहा है तो वो बुरा कर देगा, कोई अच्छा कर रहा है तो अच्छा कर देगा, कोई औसत है तो वो औसत रहेगा। शनि जब लगन में होते हैं तो व्यक्ति की इच्छाएँ को बढ़ाते हैं, चेष्टाओं को बढ़ाते हैं। व्यक्ति खोजी प्रवृत्ति वाला होता है, उसका जीवन में टारगेट रहता है कि मेहनत कितनी ही करा लो लेकिन धन आना चाहिए। उसके लिए मुझे चाहे नए नए काम जीवन में करने पड़े लेकिन उससे वो पीछे नहीं हटता। आपकी राशि के मालिक भी शनि है, कुंभ राशि है। शनिदेव आजकल मकर राशि में गोचर कर रहे हैं। इसका मतलब है कि आपको शनि की साढ़े साती का प्रथम चरण चल रहा है। राहु कुंडली के दूसरे घर में है, शनि उसके ऊपर ट्रांजिट कर रहे हैं, बृहस्पति भी वहां आएंगे। तो आगामी डेढ़ वर्ष के लिए मैं आपको चेतावनी देना चाहूँगा कि पैसे से संबंधित अगर कोई स्थितियाँ आप भविष्य में करें, कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट किसी रिश्तेदार को दे रहे हैं, किसी इष्ट मित्र को दे रहे हैं, पड़ोसी को दे रहे हैं, जानकार को दे रहे हैं, तो थोड़ा सोच समझ कर दें, क्योंकि ऐसी स्थितियों में पैसा फंस भी जाता है और वापस भी नहीं आता है। तो थोड़ा श्योर होके ही आप इस काम को करिएगा। चलिए, चंद्रमा इस कुंडली में अष्टमेश होके तीसरे घर में है। कभी-कभी ऐसी स्थिति छोटे भाई बहन से संबंधित सुख में कमी देती है, या तो छोटा भाई होता ही नहीं है, होता है तो उसके सुख में कमी होती है, यानी उसके साथ वैचारिक मतभेदता आती है। चंद्रमा की ये स्थिति कष्टदायक है। आपको अपनी दशा में चंद्रमा शारीरिक कष्ट भी दे सकता है, परेशानी भी दे सकता है। मंगल पंचमेश होके पंचम में अग्नि तत्व राशि का मंगल है। यह आपको जोश और साहस देता है, बुद्धि की कुशाग्रता को बढ़ाता है, बुद्धि को तीव्र करता है, संतान की प्राप्ति कराएगा। आप अपने बल पर चाहें तो अच्छी एजुकेशन भी कर सकते हैं, क्योंकि आपके अंदर बुद्धि है, कैचिंग पावर है, तर्क शक्ति है। आप किसी चीज़ को पकड़कर उस चीज़ को मजबूत करने में सक्षम हैं। यानी ऐसे व्यक्ति के अंदर इस प्रकार की एबिलिटीज़ इस प्लैनेट्स के कारण देखी जाती हैं।
बुध के बारे में बात करें, सप्तम और दशम का मालिक बुध भाग्य स्थान में बैठा हुआ है। इसका मतलब है सप्तमेश जब भाग्य स्थान में तो कहा जाता है कभी-कभी पत्नी के आने के बाद व्यक्ति को सोर्स ऑफ इनकम में फ़ायदा हो जाता है। जैसा कि यहाँ देखेंगे, यहाँ भी सप्तमेश दशमेश बुध लाभ स्थान में बैठा है, यानी पत्नी के आने के बाद कोई सोर्स ऑफ इनकम बढ़ जाएगा। या तो हो सकता है पत्नी कुछ अच्छा खासा धन ले आए, ससुराल पक्ष अच्छा मिल जाए, या पत्नी स्वयं धन कमाने वाली मिल जाए, तो वो स्थिति भी यहाँ देखी जाती है। कुंडली का सारा जो मुख्य आधार है वो आपके आठवें घर के अंदर बसा हुआ है। अब आठवां घर बहुत सारी चीज़ों के लिए जाना जाता है। आठवां घर अड़चन, परेशानी, किसी भी कार्य में रुकावट आना, बार बार रुकावट आना, संघर्ष के साथ सफलता, इनके लिए जाना जाता है। साथ ही साथ अचानक से धन हानि या धन प्राप्ति दोनों आठवें घर से देखी जाती हैं। पैतृक संपत्ति आठवें घर से देखी जाती है, ससुराल पक्ष भी आठवें घर से देखा जाता है। अब अष्टम भाव में सबसे पहले लग्नेश चतुर्थेश बृहस्पति बैठे हैं उच्च के होके, और बृहस्पति भी परम उच्च की डिग्री के बहुत आसपास हैं। ये बृहस्पति आपको घर परिवार से सहयोग दिलाएगा, पैतृक संपत्ति दिलाएगा, आप स्वयं के बल पर अपना मकान खड़ा करने में सक्षम होंगे। उस हिसाब से ये पोजीशन अच्छी है, यानी व्यक्ति अपने जीवन में अच्छी खासी भूमि जायदाद का मालिक बन जाता है। कुछ घर वालों से मिलता है, कुछ खुद अर्जित करता है, जीवन के अंतिम समय तक जाते आते उसके पास अच्छी प्रॉपर्टी इकट्ठी हो जाती है। शुक्र भी वहीं है। अब शुक्र विवाह का कारक ग्रह है। जब विवाह का कारक ग्रह यहाँ भी आठवें घर में हो और यहाँ भी आठवें घर में हो, इसका मतलब है कहीं ना कहीं जीवन में वैवाहिक सुख में कमी तो आएगी। कमी का मतलब है कि मैं जैसी पत्नी चाहता था वैसी पत्नी नहीं मिली, या पत्नी का स्वभाव वैसा नहीं मिला, या हमारे बीच में वैचारिक मतभेद रहते हैं वो ठीक प्रकार से सॉल्व नहीं हो पा रहे हैं, तो वैसी स्थितियां आपको झेलनी ही पड़ेंगी। ये आपकी कुंडली के अंदर लिखा हुआ है। अब बात करते हैं कुंडली में सूर्य केतु के योग की। सूर्य और केतु के बीच यदि 18 डिग्री से कम का फासला होता है तो इसको कहते हैं सूर्य के ऊपर केतु ग्रहण लगाने की कोशिश कर रहा है। एक बात, न, पंच नवमेश हैं सूर्य, नवम भाव पिता और पितृ के लिए जाना जाता है और वो भी अष्टम भाव में बैठा हुआ है। आपने कहा क्या मेरी कुंडली में पितृदोष है? कोई कहता है और कोई कहता है नहीं, कोई कहता है अगर है तो क्या उपाय करें। देखिए, जब भाग्य स्थान का मालिक, पितृ स्थान का मालिक, पिता का मालिक राहु केतु अक्षस पे हो, पिता का कारक राहु केतु अक्षस पे हो, लग्नेश भी छठ अष्टम में ही बैठा हुआ हो, साथ में षष्ठेश शुक्र भी हो, तो मैं इस कुंडली को कह सकता हूँ कि ये कुंडली एक अधिक संघर्ष करके प्राप्ति करने वाली है। इसको कुछ लोग पितृदोष का नाम भी देते हैं। हाँ, मैं कह सकता हूँ कि आपको ये पितृदोष की संज्ञा की कुंडली है।
क्योंकि आप इससे जीवन में बहुत ज़्यादा संघर्ष और स्ट्रगल करके आत्मिक रूप से परेशान रह के, मानसिक रूप से परेशान रहेंगे। इसके लिए उपाय भी मैं आपको हाथों हाथ बता के चलता हूँ। देखो करना क्या है इसके लिए। यहाँ सूर्य ग्रह प्रॉब्लम में है, केतु उस पर ग्रहण लगा रहा है, यही इसको पितृदोष की कैटेगरी में भी धकेल रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में क्या है, जो प्लैनेट्स प्रॉब्लम्स में आ रहा है आप उसको मजबूत करेंगे। आप नियम से एक नियम बांध लीजिए अभी भी और आजीवन, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करना है आपको। मैं उसका लिंक आपको दूंगा। बाकी गीता प्रेस के जो स्टॉल हैं या गीता प्रेस की जो बुक्स आती हैं ऑनलाइन, वहाँ पे आप आदित्य हृदय स्तोत्र डाल लीजिए, आपको वहाँ मिल जाएगा, उसके आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं। उसमें करने का तरीका होता है, वो रोज़ करना शुरू करो। वो अकेली पूजा आपके लिए ऐसी है जो आपकी सारी चीज़ों पर कवर करेगी। मैं आपको और कोई पूजा नहीं बताऊंगा, सिर्फ और सिर्फ आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करो, वो आपके लिए सबसे अच्छा है। और साथ में करो संकट नाशन गणेश स्तोत्र का पाठ। ये दो पाठ आप रोज करो और फिर आप देखो धीरे धीरे करके तरक्की होगी, और कोई पूजा पाठ कराने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए, तो आपके पहले सवाल का जवाब मैंने दिया। सवाल नंबर दो, विवाह कब होगा, वैवाहिक जीवन कैसा? देखिए, वैवाहिक जीवन आपके हिसाब से तो एक औसत दिखाई देता है, कोई बहुत बढ़िया नहीं दिखाई देता। कहीं ना कहीं ऐसा दिखता है कि पत्नी आने के बाद कोई सहयोग करेगी या वर्किंग आएगी या उसके आने से कुछ घर में धन बढ़ जाएगा। शादी कब होगी? अभी चल रही है बुध में शुक्र की दशा, और बुध तो शादी कराने के लिए तैयार हैं, लेकिन अंतर्दशानाथ जो शुक्र हैं वो यहाँ भी अष्टम में बैठे ही हैं, यहाँ भी अष्टम में बैठे हैं। ऐसी स्थिति में रिश्ते आते तो हैं लेकिन होते नहीं हैं। शुक्र के बाद आएगी दशा सूर्य की। सूर्य भी अष्टम में है और यहाँ सेकंड हाउस में बैठे हुए हैं, तो सूर्य में भी कोई इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कॉम्बिनेशन नज़र नहीं आ रहा। लेकिन हाँ, चंद्रमा, मैं समझता हूँ 2022 और 23 में जाकर कहीं आपका विवाह होगा, क्योंकि विवाह में विलंब के चांस हैं। जो पूजा मैंने आपको बताई है वो आपके वैवाहिक जीवन को सुधारने और विलंब को दूर करने, परेशानी को दूर करने में भी काम आएगी। तो शादी के बारे में भी मैंने आपको बता दिया। संतान का सुख और कितनी संतानें, देखिए संतान से संबंधित सुख आपको अवश्य प्राप्त होगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। निश्चिततः आपकी पत्नी जीवन में कम से कम चार बार गर्भ धारण करेंगी, दो संतान की आपको प्राप्ति होगी। और आपके हिसाब से दिखता है कि आपको पुत्र संतान भी प्राप्त होगा। बाकी इस चीज़ का ज़्यादा एक्यूरेसी पत्नी की कुंडली से देखी जाती है।
सवाल नंबर चार, सरकारी नौकरी लग सकती है नहीं? अगर नहीं तो कौन सा व्यवसाय करें? तो पहले ये देखते हैं कि क्या ये कुंडली व्यवसाय के लायक है। हाँ, इस कुंडली में कुछ कॉम्बिनेशंस ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि व्यक्ति व्यवसाय करेगा तो ठीक रहेगा। अगर आपके घर परिवार में कोई व्यवसाय होता हो तो आप उसे करो तो बहुत ही बढ़िया, नहीं तो आप व्यवसाय कर सकते हो। सरकारी नौकरी से संबंधित कोई इतने स्ट्रॉन्ग कॉम्बिनेशंस अभी इसमें नज़र नहीं आ रहे हैं, यानी नौकरी व्यवसाय से संबंधित काम आप कर सकते हैं। ऐसे व्यक्ति कपड़े से संबंधित काम, क्लोथ्स, गारमेंट्स, यानी कपड़े से रिलेटेड कुछ भी काम अगर आप अपने जीवन में करते हो तो ऐसा व्यवसाय आपके लिए एक फलित व्यवसाय कहलाएगा। उसमें भी मैन्युफैक्चरिंग ना करके ट्रेडिंग का काम करें। माँ बाप के साथ संबंध कैसे रहेंगे? देखिए, पिता के साथ संबंध मुझे यहाँ इस हॉरोस्कोप में काफ़ी प्रॉब्लमेटिक दिखाई दिखाई दे रहे हैं। साथ ही साथ पिता के स्वास्थ्य में भी मुझे प्रॉब्लम दिख रही है। आने वाले समय में भी जो दशाएं आएंगी वो पिता के साथ संबंध खराब कर सकती हैं और पिता के स्वास्थ्य प्रॉब्लम दे सकती हैं। उसके लिए जो उपाय मैंने आपको बताए अगर वो करते रहोगे तो वो इन सब चीज़ों पर अकेले ही हावी है। स्वास्थ्य कैसा रहेगा? अभी बुध की दशा है। मैंने अधिकतर देखा है जिन लोगों का लग्नेश आठवें घर में पहुंच जाए, राहु केतु एक्सेस भी हो, षष्ठेश भी हो, तो स्वास्थ्य से संबंधित छोटी-छोटी समस्याएं जीवन में उनको आती रहती हैं। कोई बड़ी प्रॉब्लम्स तो मुझे दिखाई नहीं दे रही है, क्योंकि अभी बुध की महादशा काफ़ी लंबी है आपको। तो उपाय करने आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं। सिर्फ दो उपाय बताए हैं, बिना नागा इनको रोजाना करो। आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करो, संकटनाशन गणेश स्तोत्र का पाठ करो, और संडे से इस पूजा को आपको शुरू करना है। अभी पितृपक्ष चल रहे हैं, बढ़िया दिन चल रहे हैं, आप इसमें पूजा स्टार्ट अपनी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पितरों का भी आशीर्वाद आपको इस दौरान मिल जाएगा। तो ये दो पूजा करिए। और जो स्टोन की बात है, मैं पुखराज रतन पहनने की आपको यहाँ सलाह अवश्य दूंगा, क्योंकि बृहस्पति थोड़ा पीड़ा में आ रहा है यहाँ, लग्नेश होके है, भले ही एक्सॉल्टेड है लेकिन पीड़ा में है। लेकिन बाकी वर्ग कुंडलियाँ नवांश दशांश सप्तांश में बृहस्पति की पोजीशन ठीक है। इसका मतलब आप पुखराज रतन अवश्य धारण करें। आपको चाहिए तो अच्छी क्वालिटी का नग आप मुझसे प्राप्त कर सकते हैं, मैं आपको दिखा भी सकता हूँ, आपके स्थान तक पहुँचा भी सकता हूँ। तो ये था आपके हॉरोस्कोप का एनालिसिस। जो पूजा बताइए उसका लिंक आपको मैं शेयर कर देता हूँ। नमस्कार।